जी अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to another video. So आज I thought कि आप लोगों के लिए एक एक्सक्लूसिव video बनाऊं जिसके अंदर you will find explosive stocks, और ये explosive stocks जो हैं अगेन वो stocks होंगे जो कि आपके बहुत तेज़ी से परफॉर्म करते हैं। अच्छा, इसके बैक एंड पे हम वो टेक्निक्स को थोड़ा समझने की कोशिश करेंगे, थोड़ा सा लॉजिक समझने की कोशिश करेंगे जो कि एक कंपनी के अंदर या एक स्टॉक के अंदर कुछ डेवलपमेंट्स हो रही होंगी जिसकी बेस के ऊपर आने वाले वक्त के अंदर वो बड़ा बेहतरीन परफॉर्म कर सकते हैं। अच्छा, यहाँ पे मैं दो तीन चीज़ें ये चीज़ मेंशन कर दूं, डिस्क्लेमर है कि हो ज़रूरी नहीं है कि वो स्टॉक हर दफ़ा पर परफॉर्म करे, ठीक है। परफॉर्म कर भी सकता है, नहीं भी कर सकता है, लेकिन इसमें कुछ ना कुछ ऐसी लॉजिक बिहाइंड है, इसके पीछे लॉजिक है। और लॉजिक ये है सिंपली कि जो भी इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर होते हैं वो आपको समझ आ सकती है कि वही मार्केट्स को मूव कर रहे होते हैं। तो जो कंपनी जिसमें आप एनालिसिस कर रहे हो, अगर वो कंपनी एक बहुत अच्छा प्रॉफिट जनरेट कर रही है लेकिन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर या तो उसको मिस कर दे या फिर उसने जो अपने एंड पे टारगेट्स रखे हुए हैं कि ये एक कंपनी इतना अपना अर्निंग्स शो करेगी और उससे ज्यादा कंपनी अर्निंग्स शो कर पाए, या एकदम से एक सरप्राइज एलिमेंट आ जाए, एक सरप्राइज अदर इनकम से आ जाए, कोई और इनकम कंपनी को आ गई है या कोई और टैक्सेशन में छूट मिल गई है या कोई अकाउंटिंग प्रिंसिपल चेंज हो गया जिसकी वजह से उसकी एक अर्निंग्स बहुत तेजी से ग्रो कर जाए, तो वो स्टॉक आपको नजर आएगा बड़ी तेजी से आ, बड़ी तेजी से परफॉर्म कर सकता है। अच्छा, यहाँ पे एक और चीज भी मैं मद्देनजर रखूं, if anyone wants to join our training, fundamentals of capital market की ट्रेनिंग अवेलेबल है, you can go on to Sarmaaya की वेबसाइट, आप ट्रेनिंग्स में जाके वहां पे रजिस्टर कर सकते हैं and be part of this community. और यहाँ पे हम यूज करेंगे फाइनेंशियल कुछ टर्म्स को और फाइनेंस में नंबर्स को यूज करेंगे, तो आपको बहुत ज्यादा गहराई में जाने की जरूरत नहीं है कि एक कंपनी जो है बिजनेस जो है वो क्या कर रही है, आने वाली कौन सी पॉलिसीज चेंज हो गई हैं, क्योंकि we are looking at explosive stocks, और explosive stocks जो हैं वो थोड़े अरसे के लिए आपने रखने हैं, थ्री मंथ्स या सिक्स मंथ्स के लिए आप रख सकते हो अपने पोर्टफोलियो में, फिर you have to shift, क्योंकि अक्सर होता ये है कि आपके वो जो परफॉर्मेंस उसकी स्टॉक की हो रही होती है वो एक वन टाइम की कोई इवेंट हुआ होता है या कोई ऐसी चीज हुई होती है जिसकी बेस के ऊपर इसकी परफॉर्मेंस बहुत तेजी परफॉर्म कर रही होती है। ठीक है, चलिए move let's move on to our presentations और फिर थोड़ा सा हम इसको डिटेल में देख लेते हैं। एक काम हम ये करते हैं कि सबसे पहले हम कोई एक स्टॉक भी देख लेते हैं, जैसे कि let's suppose हमारा जो लेटेस्ट जो नंबर्स आए थे उसके अंदर सी सैप क्रिसेंट स्टील जो है ये इसने बहुत बेहतरीन परफॉर्म किया, और अगर ये ये तकरीबन आप कह लो कि दिसंबर 2023 का जो रिजल्ट लेटेस्ट आया था उसके बाद से देखें इसकी performance it's around 110% as compare to तकरीबन 23%। तो ये भी थोड़ा सा साइंस समझने की कोशिश करते हैं कि बैक एंड पे क्रिसेंट स्टील का क्या नंबर आया, क्या वजह हुई थी जिसकी बेस के ऊपर ये बड़ा जबरदस्त परफॉर्म किया। अच्छा, इससे पहले पहले हम एक चीज ये करते हैं कि हम थोड़ा सा अंडरस्टैंड कर देते हैं कि जो हम देखने जा रहे हैं उसके पीछे आ, क्या लॉजिक हम अप्लाई करने लगे हैं। ठीक है, सो this is वन कंपनी, एक पायनियर सीमेंट की मैंने एज एन एग्जांपल के तौर पे यहाँ पे कंपनी को खोला है और यहाँ पे आप सिंपली क्या कर सकते हो, Sarmaaya पे आके इसको यहाँ पे पायनियर सीमेंट लिखेंगे, पी आई ओ सी लिख देंगे तो यहाँ पे आपके पास ये पायनियर सीमेंट खुल सकता है, ठीक है। यहाँ पे आपने आना है और आप नीचे आओगे, स्क्रॉल डाउन करोगे तो यहाँ पे आपके पास फाइनेंशियल्स नजर आ रहे हैं। अच्छा, फाइनेंशियल्स में आप लोग यहाँ पे एक इनकम स्टेटमेंट देख रहे हो। एक हम इनकम स्टेटमेंट को थोड़ा यूज करेंगे फॉर this video. वैसे तो हम कैश फ्लो को भी मैंने थोड़ा सा कवर किया है, लेकिन इनकम स्टेटमेंट को थोड़ा समझने की कोशिश करें कि ये होता क्या है। For finance background, economics background को तो पता है कि ये इनकम स्टेटमेंट किस तरीके से देखते हैं, क्या एलिमेंट्स हैं, लेकिन फॉर ऑल द बिगिनर्स या नॉन फाइनेंस बैकग्राउंड के लोग थोड़ा सा एक अंडरस्टैंडिंग कर लें कि यहाँ पे this is the critical part जो कि एक तीन किस्म की स्टेटमेंट्स होती हैं, and this is the income statement is all about कि आप कितना प्रॉफिट बना रहे हो। सबसे पहले जो आप सेल कर रहे हो, जो भी आप बिजनेस कर रहे हो, उसमें सेल में से आपने जो कॉस्ट आपके ऊपर कंपनी के ऊपर आ रही है उसमें से अगर आप वो निकाल दोगे तो आपके पास ग्रॉस प्रॉफिट होता है। ग्रॉस प्रॉफिट के बाद आपके पास जो एक्स्ट्रा एक्सपेंसेस होते हैं जिसमें आपने सैलरीज देनी है, आपने मार्केटिंग वगैरह देनी है, ये सारी कट करके आपके जो एट दी एंड प्रॉफिट रह जाता है वो आपकी कंपनी का एक्चुअल में जो आप पैसा बनाया है वो आपका होता है, ठीक है। अच्छा, ये तो होता है आपका प्रॉफिट, और प्रॉफिट आप जो कैश में कन्वर्ट करते हो वो थोड़ा सेपरेट होता है, ठीक है। तो यहाँ पे पहले प्रॉफिट को देख लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे अगर आप देखो तो sales is the number one, आप यहाँ पे एलिमेंट देख रहे हो। सेल्स में से आप कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड को निकाल दो, यहाँ पे अगर आप देखो तो this is cost of goods sold, इसको निकालेंगे तो आपके पास ये ग्रॉस प्रॉफिट बच जाएगा। यानी कि सिंपली एक बात कीजिए कि अगर टी शर्ट का आप बिजनेस कर रहे हो तो टी शर्ट में बनाने वाला जो रॉ मटेरियल आप यूज करते हैं, यानी कि आप कॉटन हो गया या यार्न हो गया, उसकी जो कॉस्टिंग पड़ रही है आप उसको माइनस कर दो अपनी सेल में से, तो आपके पास ये ग्रॉस प्रॉफिट बच जाएगा। अच्छा, उसके बाद आपके कुछ एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस आते हैं, सेलिंग सेल के जो एक्सपेंसेस आते हैं या डिस्ट्रीब्यूशन वाले एक्सपेंसेस आते हैं, वो सारे आपके इसके बाद आते हैं। उसको आप ग्रॉस प्रॉफिट में से माइनस करते हैं तो आपके पास बचता है ऑपरेटिंग इनकम या operating profit. This is E B I T, इसको ई बी I T भी कहा जाता है। तो आप अगेन ये ज़हन में रख लो, यहाँ पे हमने ई बी I T mention किया है Sarmaaya की वेबसाइट पे। तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट जब आप ग्रॉस प्रॉफिट में से ये एक्सपेंसेस निकालेंगे तो आपके पास ऑपरेटिंग प्रॉफिट या ई बी I T रह जाएगा। अच्छा, उसके बाद जो है आप फाइनेंशियल चार्जेस आते हैं आपके, जो इंटरेस्ट एक्सपेंस होता है, यानी कि ये वो सूद होता है जो आपने बैंक्स को अदा करना है, आ, जो आपने जिसके ऊपर आपने लोन लिया हुआ है, चाहे वो शॉर्ट टर्म लिया है चाहे लॉन्ग टर्म लिया है, तो उसके ऊपर अगेन जो आप सूद अदा कर रहे हो वो आपके फाइनेंशियल चार्जेस में आता है। अच्छा, इसको भी आप जब कट कर देते हो तो आपके पास बचता है अर्निंग्स बिफोर टैक्सेस, ठीक है। अच्छा, इसमें एक दो चीजें और भी आती हैं, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ कि और क्या-क्या चीजें इसके दरमियान में आती हैं। आ, लेकिन मेजर जो है आपका इंटरेस्ट एक्सपेंस, ये ज्यादा बड़ा एक्सपेंस है। जब इसको कट कर देंगे तो आपके पास बच जाएगा अर्निंग्स बिफोर टैक्स।
अच्छा, अब अर्निंग्स बिफोर टैक्स जो है आपके इसके ऊपर आपका टैक्स लगता है, तो यहाँ पे जब आप टैक्स इसके ऊपर अदा कर देंगे, जो कि यहाँ पे वैसे हमने मेंशन किया हुआ है, टैक्स आप जब अदा कर दोगे जो आपके पास लेटेस्ट जो बच जाएगा that would be profit after tax, यानी कि ये वो, वो वाला प्रॉफिट है जो कि एक कंपनी बना रही है। अच्छा, ये प्रॉफिट आफ्टर टैक्स को आप डिवाइड कर देते हैं जो आपके कंपनी के नंबर ऑफ आउटस्टैंडिंग शेयर्स हैं, तो आपके पास बच जाएगा ईपीएस। तो ये है आपकी अर्निंग्स पर शेयर। अच्छा, इसको थोड़ा सा हम यहाँ पे पायनियर सीमेंट को मैंने यहाँ पे खोला भी हुआ है, तो हम क्या करते हैं कि एक फ्रॉम एनुअल रिपोर्ट पर्सपेक्टिव वहां से भी देख लेते हैं। तो again this is the same twenty twenty three जो अभी आप देख रहे थे, तो दिस इज द रेवेन्यू, ठीक है। इसमें से आप कॉस्ट ऑफ सेल्स को निकाल दोगे तो ये आपके पास ग्रॉस प्रॉफिट रह जाएगा, ठीक है। अच्छा, ग्रॉस प्रॉफिट में से आप जो है बाकी चीजों को यहाँ से सेलिंग एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस जो भी आपकी कॉस्टिंग आ रही है, अगर आप उसको भी माइनस कर देंगे तो यहाँ पे आपके पास ऑपरेटिंग प्रॉफिट आ गया, जो कि आपको Sarmaaya पे हमने ईबीआईटी के नाम से दिखाया। तो EBIT is equal to operating profit. अच्छा, इसके अंदर जो मेजर आपका है, यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये फाइनेंस चार्जेस जो हैं, ये आपके जो बेसिक इंटरेस्ट एक्सपेंस है यहाँ पे ये नजर आ रहा है आपको। और इसके अलावा जो है कुछ और भी मेजर्स यहाँ पे आ जाते हैं, जैसे कि यहाँ पे अदर इनकम आपको नजर आ रहा है, ये प्लस हो रहा है यहाँ पे। Other income are all the income जो कि एक कंपनी जो है अपने बिजनेस के अलावा कहीं से उसको पैसा आ रहा है तो वो यहाँ पे आपके शो होगा, ठीक है। अगर ये भी आप इसमें ऐड कर देंगे तो एट द एंड आपके पास क्या बचेगा, प्रॉफिट बिफोर टैक्स, ठीक है। और ये प्रॉफिट बिफोर टैक्स अगेन इसके ऊपर आपका टैक्स लगेगा, टैक्सेशन जो भी आपकी चल रही है उस साल, अगर आपको कोई सब्सिडी मिली हुई है तो तब भी इसमें से कटेगी, आ, उस बाकी जो टैक्स है वो इसमें से कटेगा, और जो आप टैक्स दे रहे हो जो कि सालाना पाकिस्तान का बनता है वो टैक्स आपका यहाँ पे कट के एट द एंड आपके पास बचेगा प्रॉफिट आफ्टर टैक्सेशन, ठीक है। और उसके बाद ये आपका जो नंबर ऑफ आउटस्टैंडिंग शेयर्स के साथ इसको जब डिवाइड करेगा तो ये आपका ईपीएस यहाँ पे शो हो जाएगा, ठीक है। तो ये तो एक थोड़ा सा मैंने आपको बता दिया कि इनकम स्टेटमेंट को आपने कैसे देखना है। अब इसी के अंदर हम थोड़ी सी टेक्निक्स को देखेंगे। अच्छा, उससे पहले पहले हम एक काम ये करते हैं कि अपना जो थोड़ा यहाँ पे प्रेजेंटेशन को भी हम खोल लेते हैं और थोड़ा सा ये देख लेते हैं कि बैक एंड पे जो चीजें देखने वाली होती हैं उसको पहले मद्देनजर रखना है और उसके बाद फिर हम अपनी टेक्निक्स पे आते हैं। सो नंबर वन, सबसे पहले हमेशा एक अच्छे बिजनेस में आपने क्या-क्या चीजें देखनी है। कोई भी बिजनेस है यार, जितना अच्छा मर्जी बिजनेस हो, जितना अच्छा मर्जी आपको स्टॉक लगता हो, उसके बैक एंड पे अगर ये पांच चीजें नहीं है तो वो एक अच्छा कंपनी, अच्छी कंपनी नहीं है, एक अच्छा स्टॉक नहीं है, ठीक है। नंबर वन, आपकी सेल्स इंक्रीज होनी चाहिए, ठीक है। नंबर टू, आपका प्रॉफिट जो है वो से, सेल्स जो है प्रॉफिट में कन्वर्ट होना चाहिए, यानी कि आपका प्रॉफिट भी बढ़ना चाहिए। थर्ड जो है आपका प्रॉफिट कैश में कन्वर्ट होना चाहिए, यानी कि आपका कैश भी इंक्रीज होना चाहिए। एंड फोर्थ, आपका जो है डेप्ट या कर्जा कम होना चाहिए। तो ये सारी चीजें आपकी कंपनी में होना होनी चाहिए। और लास्ट मैंने ये लिखा है यहाँ पे कैश इज किंग, क्योंकि देखें प्रॉफिट तो आप बना लेते हो, आप क्रेडिट पे अपने क्लाइंट्स को सेल कर लेते हो, लेकिन वहां से जब तक आपको कैश नहीं आएगा, जब तक आप अच्छे तरीके से पैसे को वसूल नहीं कर पाएंगे, तो आप बिजनेस में दोबारा से री इन्वेस्टमेंट कैसे करेंगे, ठीक है। तो ये चीज को समझने वाली बात है कि जितना कैश आपके पास आए उतना ही आपके लिए बेहतर होता है। अच्छा, अब यहाँ पे हमने दो चीजें पढ़ी थी, operating profit and net profit, तो यहाँ पे ही सारी गेम आती है। तो थोड़ा सा हम यहाँ पे पढ़, समझ लेते हैं। ऑपरेटिंग प्रॉफिट हमने देख लिया, जो आपके सारे आ, जो ग्रॉस प्रॉफिट है उसके बाद जो आपके सेलिंग एडमिनिस्ट्रेटिव वगैरह सारे एक्सपेंसेस आ जाते हैं, वो चीजें यहाँ पे आएंगी, ठीक है। इसके बाद जो है आप नेट प्रॉफिट और ऑपरेटिंग प्रॉफिट के दरमियान तीन से चार चीजें बहुत मेजर हैं जिसमें ही हमने सारी चीजों को देखना है, ठीक है। एक तो यहाँ पे इसमें डेप्रिसिएशन है, इंटरेस्ट एक्सपेंसेस आते हैं, आपके टैक्सेस आते हैं, ये सारी चीजें इसमें ऐड इन होनी होती हैं। और यहाँ पे ही अगर कंपनी को किसी तरीके से कोई छूट मिल जाए, कोई टैक्स में बेनिफिट मिल जाए, या फिर कंपनी को कहीं और से पैसा कुछ ज्यादा आ जाए, तो यहाँ पे अगेन कंपनी की अर्निंग्स जो है वो एक तेजी से ग्रो कर जाएगी, ठीक है। सो ये चीज को आपने मद्देनजर रखना है। तो मैं थोड़ा सा रिपीट करता हूं अगेन, यहाँ पे आपको सबसे मेजर इंपैक्ट नजर आएगा कि एक कंपनी जो इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स देखें, इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर हमेशा market को मूव करते हैं, ये ज़हन में रखें। इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर कोई भी स्टॉक को देख रहा है, वो एक एस्टिमेट लगा रहे होते हैं ये कंपनी इतनी अर्निंग शो करेंगे इस क्वार्टर में या इस साल, ठीक है। अगर वो कंपनी अर्निंग्स उससे उससे ज्यादा शो कर दे तो इंस्टीट्यूशन की नजरों में वो एकदम से स्टॉक आ जाता है, एक कंपनी आ जाती है और वो कंपनी के अंदर फिर से पैसा दोबारा से आना शुरू हो जाता है और वो स्टॉक बहुत तेजी से परफॉर्म करता है। तो this is the technique we will be using. हम ऐसी चीजों को देखेंगे कि हमें पहले से पता लग जाए या फिर जो रिजल्ट आएगा उसकी बेस पे हमें पता लग जाए कि ये कंपनी के एकदम से अर्निंग शूट कर गई हैं या एकदम से अर्निंग ज्यादा हो गई हैं जो कि एक्सपेक्टेशन थी बड़े इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर्स की, ठीक है। तो यहीं पे हम operating profit and net profit के दरमियान कुछ फैक्टर्स को देखेंगे। अच्छा, दूसरी चीज एक और है जिसमें हम प्रॉफिट को हम कैश में भी कन्वर्ट करते हैं और प्रॉफिट उसको देखने के लिए कैश फ्लो फ्रॉम ऑपरेशंस को हमें देखना होता है। हम पहले मैं क्या करता हूँ कि आपको थोड़ा सा यहाँ पे अगेन Sarmaaya वेबसाइट पे आते हैं और मैं यहाँ पे अगेन आप लोगों को ये दिखाता हूँ cash flow from statement. So this is the statement जो कि आपको ये बेसिकली बताती है कि आप जो कंपनी है वो कैश आपका किस तरह यूज कर रही है। So cash flow from operations, इसमें तीन होती हैं, cash flow from operations, cash flow from investments and cash flow from financing activities. तो ये तीन डिफरेंट किस्म के कैश होते हैं। तो आपको नाम से ही पता लग रहा होगा कि cash flow from operations, operations जो बिजनेस कर रही है उसमें कैश जो यूज हो रहा है वो आपका कैश फ्लो फ्रॉम ऑपरेशंस कहलाता है। Cash flow from financing is all the the cash that is use in financing, ठीक है। यानी कि आपने कोई कर्जा लिया है तो वो भी आपका यूज होगा, आपने कोई डिविडेंड्स वगैरह दिए हैं तो वो भी आपके इसी में से इसी में शो होते हैं। और कैश फ्लो फ्रॉम इन्वेस्टमेंट्स होती हैं जो कि आप किसी भी जगह इन्वेस्टमेंट्स कर रहे हैं, किसी और जगह पे शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट्स की, कोई टी बिल्स खरीदे, किसी और कंपनी में इन्वेस्टमेंट्स वगैरह करी, तो वो सारी आपकी कैश फ्लो फ्रॉम इन्वेस्टमेंट्स में आती हैं। तो यहाँ पे देखेंगे तीनों चीजें आपकी यहाँ पे नजर भी आ रही हैं। तो this is the operating cash flow, cash flow from investment and cash flow from financing, ठीक है। ये तीनों आपको यहाँ पे नजर आ रही हैं। अच्छा, वापस चलते हैं प्रेजेंटेशन में, एक दो स्लाइड्स को यूज करके मैं आपको एक एग्जांपल के तौर पे भी हम देख लेते हैं कि किस तरीके से आप इसको देख सकते हो। अच्छा, so cash flow from operation, सीधी बात यह है कि कैश फ्लो फ्रॉम ऑपरेशन जब आपका ज्यादा बढ़ता रहेगा तो इसका मतलब है कि आपकी कंपनी प्रॉफिट जो है वो कैश में कन्वर्ट कर रही है। सिंपल है। अच्छा, इसमें जो मेजर देखने वाली चीज होती है वो ये होती है कि चूंकि होता यह है कि कभी कभार कंपनीज को पैसों की जरूरत पड़ती है, उसने कहीं इन्वेस्टमेंट करनी है या फिर डिविडेंड्स वगैरह देने हैं, तो वही यही कैश को यूज कर रही होती है। तो एक दो साल अगर कैश फ्लोज आपके ऊपर नीचे भी हो जाए तो कोई इतना मसला नहीं है, लेकिन इसकी टेक्निक ये होती है कि आपको पिछले पांच सालों में ये देखना होता है कि आपकी company cash flow from operation उसके बढ़ जाएं प्रॉफिट आफ्टर टैक्स से, ओवरऑल आपके जो प्रॉफिट है उससे ज्यादा आपको कैश रिसीव हो रहा हो, ठीक है। सो दिस इज वन टेक्निक जो कि आप यूज कर सकते हो, और हमने Sarmaaya के ऊपर इसको, इस चीज को बहुत जबरदस्त, आ, एक टेक्निक हम यूज कर रहे होते हैं, वहां पे हमने इसको कवर भी किया है। And this is sum of cash flows. वैसे पायनियर सीमेंट का भी देख लेते हैं, बट आई थिंक कि अब मैं आपको मारी का दिखा देता हूँ, क्योंकि रिसेंटली मारी का अगर आप देखो तो ब-, पिछले कई सालों से बहुत जबरदस्त परफॉर्म कर रही है। क्या ये अपने प्रॉफिट को कैश में भी कन्वर्ट कर रही है कि नहीं? तो इसकी एक टेक्निक है, यही जो हमने अभी डिस्कस किया है, cash flow operations versus profit after tax. तो यहाँ पे आके हम इसको देख लेते हैं। So let us just come here, और यहाँ पे अब आप आओगे, आओगे Sarmaaya स्कोर के ऊपर, ये स्टेबिलिटी रेशियोज में आप जाओगे और यहाँ पे देखें ये सारी वो रेशियोज हैं जो कि बहुत जबरदस्त जा रही हैं। ये हम जो हम टेक्निक स्टूडेंट्स को पढ़ाते हैं उसमें हम थोड़ा सा ये बताते हैं कि किस तरीके से आप कंपनीज की एनालिसिस कर सकते हो कि ये कंपनी अच्छा भी परफॉर्म कर रही है या उसकी ये, ये फैक्टर्स जो है जो हम आज भी थोड़ा सा डिस्कस करेंगे वो अच्छे जा रहे हैं कि नहीं। अच्छा, यहाँ पे अगर आप दे-, आ, आके देखो, so this is your sum of cash flows versus sum of profit after tax, यानी कि पिछले पांच सालों का आपकी जो कंपनी के कैश फ्लोज हैं वो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स से ज्यादा हैं या कम है। तो यहाँ पे अगर आप देखो तो मारी के 188 बिलियन है तकरीबन, this is much more than 175 billion. तो इसका मतलब है कि ये कंपनी जो है आराम से अपने प्रॉफिट को कैश में कन्वर्ट कर पा रही है, ठीक है। <clears throat> अब आपने अपने एंड पे एक काम करना है, ओजीडीसी और पीपीएल को भी आप देखो अपने एंड पे, तो उनका जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है वो ज्यादा है कैश फ्लो ऑपरेशन से। इसी वजह से पिछले पांच सालों का आप कंपेयर करो, आ, मारी के साथ, मारी वाज परफॉर्मिंग वेल, ठीक है। सो ये हो गया हमारी एक और टेक्निक जिसको हम यूज करेंगे। <clears throat> लेकिन खैर for the sake of this video हम एक ही ए, एक एलिमेंट्स को देखेंगे और वो भी आपको मैं बता देता हूँ। अच्छा देखें, एक्सप्लोसिव इन स्टॉक्स को देखने की टेक्निक क्या है। नंबर वन, आपके मैंने जैसे मेंशन किया कि हम ऐसी चीजों को देखेंगे जहां के इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर जो है आपने उसने एस्टिमेट किया हुआ है कि एक कंपनी इतनी अर्निंग शो करेगा, लेकिन अर्निंग्स एक कंपनी ज्यादा शो कर दे, ठीक है। तो वो कैसे कर सकती है? नंबर वन, एक दो तीन, अ, चीजें हैं। अदर इनकम से कर सकती है। अदर इनकम ये है कि किसी और जगह से उसको पैसा आ रहा है और वो अगर लेट्स सपोज कोई उसने कंपनी भी सेल की है तो वो आपके अदर इनकम में शो हो जाएगी, ठीक है। या फिर उसने कोई डिविडेंड आ रहा है उसको किसी कंपनी से, या उसने कहीं टी बिल्स में इन्वेस्टमेंट की हुई है तो वो शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट्स मेच्योर होने वाले हैं, तो आपका क्या होगा कि अदर इनकम में वो चीज शो हो जाएगी। तो यहाँ पे क्या होगा, आपकी अर्निंग्स बहुत तेजी से ग्रो हो जाएंगी। दूसरी चीज हो सकती है कि लोअर टैक्स या टैक्स बेनिफिट्स, ठीक है। तो लोअर टैक्स या टैक्स बेनिफिट्स का मतलब है कि अगर कोई टैक्स बेनिफिट आपको कंपनी को इस साल मिल गया या आपको कोई ना कोई छूट उसमें मिल गई है तो उसकी वजह से भी आपके यहाँ पे अर्निंग्स ग्रो कर सकती हैं। तीसरी चीज हो सकती है, अ, हो सकती है चेंज इन अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स, यानी कि अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स भी चेंज हो जाते हैं कभी कभार, क्योंकि, अ, हर कंपनी को बाय लॉ जो है कोई अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स के तहत ही अपनी रिपोर्टिंग करनी होती है, तो अगर उसमें कोई चेंजेस आ जाए तो तभी आपकी अर्निंग्स चेंज हो सकती हैं। अच्छा, इसके अलावा भी और भी चीजें होती हैं जैसे कि डेफर्ड टैक्स है। डेफर्ड टैक्स अगर आपकी टैक्सेस के अंदर कोई, अ, चेंजेस आई हैं तो उसके अंदर भी अगेन आप लोग उसको अप्लाई करते हो, इसमें भी डेफर्ड टैक्स लाइबिलिटीज होती है, डेफर्ड रेवेन्यू होता है। अ, इसके अगेन मैं थोड़ा, अ, डिटेल में नहीं जा रहा, लेकिन अगर आप इसको सर्च करना चाहें तो you can Google this out. Again वही चीजें हैं, ये तीन से चार जैसे टेक्निक्स मैंने बताई हैं, इसके अलावा भी कुछ होती हैं लेकिन मेजर आप समझो कि यही वाली होती है। इसके अंदर आपको कोई चेंज नजर आए तो फिर आप ये समझ सकते हो कि एक कंपनी के अंदर कितनी, कितनी तेजी से परफॉर्मेंस तेज, अ, तेज हो सकती है। अच्छा, यहाँ पे, आ, मैं आपको, हम एक काम करते हैं कि ये मैं आपको पूरा सिस्टम भी दिखाता हूँ कि ओवरऑल मैंने किस तरीके से ये कंपनीज का, आ, ये स्कोरिंग बनाई हुई है, जिसकी बेस के ऊपर आप देख सकते हो कि जो बेस्ट कंपनीज जो आपको लग रही हैं कि बहुत तेजी से परफॉर्म करेंगी उसके रिजल्ट्स भी मैं आप लोगों को शो करता हूँ। लेकिन this is one Excel file जो कि मैंने थोड़ा सा इस तरीके से बिल्ड किया है, लेकिन चूंकि अभी एग्जाम्पल को हम एक देख लेते हैं, थोड़ा सा डिटेल में देखते हैं कि ओवरऑल आप किस तरीके से कंपनी को देखते हैं। So let us, uh, move back to Pioneer Cement, और इसमें मैं थोड़ा सा आपको, uh, डिटेल में हम बात करते हैं कि इस स्टॉक ने बहुत जबरदस्त अमंग द सीमेंट्स बहुत जबरदस्त परफॉर्म किया। तो क्या इसमें ऐसी चीज हुई जिसकी बेस के ऊपर इसके जो अर्निंग्स हैं वो बहुत तेजी से ग्रो की और स्टॉक ने भी बहुत जबरदस्त परफॉर्म किया। तो अगर यहाँ पे अगर हम आ-, आते हैं, सो फाइनेंशियल में अगर हम आए, सो यहाँ पे अगर आप देख सकते हो, सो दो हज़ार बाईस से हम एक काम करते हैं, जैसे दो हज़ार इक्कीस से दो हज़ार बाईस का पीरियड देखते हैं एंड then ट्वेंटी ट्वेंटी टू से ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में। अब यहाँ पे एक चीज को अगर आप देखो, सो ई बी आई टी को अगर यहाँ पे देखें, सो ये दो हज़ार इक्कीस से तकरीबन फोर पॉइंट जीरो टू से सिक्स पॉइंट सिक्स बिलियन यहाँ पे आपकी इंक्रीज की, ठीक है। और इसी तरीके से जो आपका प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है वो भी इंक्रीज करना चाहिए। आइडली यही हमने बात की थी कि नेट प्रॉफिट आपका इंक्रीज करना चाहिए, लेकिन यहाँ पे देखें ये वन पॉइंट नाइन सेवन बिलियन से तकरीबन वन पॉइंट जीरो फाइव बिलियन हुआ, ये नहीं कि ये थोड़ा सा कम हुआ, जो एक्सपेक्टेशन थी उससे कम हुई। अब उसके पीछे रीजन क्या थी, अगर आप यहाँ पे देखें, सो E B E T, E B T में यहाँ पे आप देख सकते हो अर्निंग्स बिफोर टैक्सेस तक अभी आपके सूरत हाल बिल्कुल ठीक थी, 2.2 बिलियन से 3.94 बिलियन थी। सारा मसला आया आपके टैक्स के अंदर, ठीक है। यहाँ पे 228 मिलियन से तकरीबन 2.89 बिलियन का इंक्रीज हो गया टैक्सेस के अंदर, जिसकी वजह से अर्निंग्स आपकी बहुत शार्प नजर आई कि दिस हैज डिक्रीज्ड, ठीक है। अच्छा, दूसरी चीज यहाँ पे अगर आप देखो तो दोबारा से क्या हो रहा है कि 2022 से 2023 में अगर आप आओ तो यहाँ पे अगेन, अ, हमारी EBIT यानी कि ऑपरेटिंग इनकम हमारा इंक्रीज कर रहा है, बहुत जबरदस्त इंक्रीज कर रहा है, ठीक है। फिर हमारा जो अर्निंग्स बिफोर टैक्सेशन है वो भी बहुत जबरदस्त इंक्रीज किया, 3.94 से 5.73, ठीक है। और यहाँ पे अगर आप देखो तो अर्निंग्स हमारी प्रॉफिट आफ्टर टैक्स डबल हो गया, यहाँ पे डबल से भी ज्यादा हुआ। तो यहाँ पे क्या ऐसा चमत्कार हुआ, क्या ऐसी चीज हुई जिसकी बेस के ऊपर आपकी अर्निंग्स 4.62 से उठ के 11.50% हुई। तो दिस इज द वे मैं अपने एंड पे देख रहा होता हूँ कि कंपनी के अंदर कौन सी ऐसी चेंजेस आ गई जिसकी बेस के ऊपर एक अर्निंग्स बहुत तेजी से ग्रो कर गई, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे कैलकुलेशन वाइज तो मैं, क्योंकि मैंने 500 की 500 कंपनीज पाकिस्तान की देखनी होती है, बल्कि अमेरिका की सारी कंपनीज को मैं अपने एंड पे उसका, आ, आ, पूरी फाइल डाउनलोड करता हूँ एंड देन उसको एक, आ, कोडिंग के थ्रू रन करके मैं सारा स्कोर निकालता हूँ और फिर मैं देखता हूँ कि कंपनी कौन सी कंपनीज मैं अपने एंड पे पिक कर सकूँ। अच्छा, अब यहाँ पे अगर आप देखो तो इसमें सिंपल मैंने एक लॉजिक ये लगाई। यहाँ पे अगर हम कैलकुलेटर को यूज करें तो ये, ये आप देख सकते हो कि अर्निंग्स, ऑपरेटिंग इनकम और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स के अंदर जो हमारा डिफरेंस है, जैसे कि लेट्स सपोज यहाँ पे हमारी, अ, प्रॉफिट ऑपरेटिंग प्रॉफिट 8.93 बिलियन था और एक साल, अ, जो लेटेस्ट था वो 8.93 था और 6.6 हमारा पिछले साल था। तो अगर इसको हम डिवाइड करें 6.6 से तो this is around 35% increase which is remarkable, बहुत जबरदस्त है। अच्छा, अब इसी की जगह मैं प्रॉफिट आफ्टर टैक्स को यानी कि अर्निंग्स पर शेयर को, अम, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स को देख लेते हैं, 2.61 बिलियन माइनस 1.05 बिलियन, इसको चेक करें तो ये तकरीबन हमारा 148% का इंक्रीज है। तो मैं अपने एंड पे क्या करता हूं कि इन दो नंबर्स को आपस में डिवाइड करके देखता हूं। सो 148 को मैंने अगर डिवाइड किया 35 से तो this is around 4 times more earnings in earnings per share जो कि आपके ऑपरेटिंग इनकम में थी। तो ये अगेन यहाँ पे क्या होता है कि ये इन्फ्लेशन आपकी अर्निंग्स को ज्यादा ग्रो कर देता है। तो इसमें कुछ दी-, 3 से 4 टेक्निक्स और भी हैं जो कि मैं सारी अप्लाई कर रहा होता हूँ and again this is available for all my students as well. और इसमें मैं आपको दिखा भी देता हूँ। सो नंबर 1, एक तो अर्निंग्स ऑपरेटिंग प्रॉफिट और मैं प्रॉफिट बिफोर टैक्सेशन का भी देखता हूँ। तो यहाँ पे मैंने ऑपरेटिंग प्रॉफिट और नेट प्रॉफिट का मैंने आपको डिफरेंस दिखाया, ठीक है। यहाँ पे अगेन बहुत ज्यादा इंक्रीज कर रहा था। फिर ऑपरेटिंग प्रॉफिट और नेट प्रॉफिट का मैं इंक्रीज आपको इसी तरीके से दिखाता हूँ जो कि अभी मैंने ये वाला हमने यूज किया। तीसरी जो है, uh, for the sake of this video हम ये तीन चीजें यूज नहीं करेंगे, हम सिर्फ ऑपरेटिंग प्रॉफिट और नेट प्रॉफिट जो है उसको सिर्फ टेक्निक को देखेंगे। तो अगर यहाँ पे अगर आप देखो कैश फ्लो फॉर ऑपरेशंस, हमने क्या बात की थी कि कैश फ्लो ऑपरेशन आपका नेट प्रॉफिट से ज्यादा होना चाहिए। तो उस साल के अंदर अगर एक कंपनी ने बहुत ज्यादा कैश फ्लोज ऑपरेशन उसके आए हैं तो इसका मतलब है कि कंपनी के अंदर कैश कुछ ज्यादा आया, ठीक है। इसी तरीके से इसकी परसेंटेज भी मैं लेता हूँ और जो लास्ट है आपका ये है जो सम ऑफ कैश फ्लो जो, जो कि मैंने अभी आप लोगों को मारी का दिखाया। तो पिछले पांच साल का अगर आप देखोगे तो जिसका सबसे ज्यादा इंक्रीज हो रहा होगा वही सबसे ज्यादा आपके पास परफॉर्मेंस वाइज भी नजर आ रहा होगा। अच्छा चलें अब इसमें देखते हैं कि पायनियर सीमेंट में पहले एग्जांपल के तौर पे देख लेते हैं कि कौन सा ऐसी एलिमेंट था जिसकी बेस के ऊपर आपका ये परफॉर्मेंस बहुत तेजी से ऊपर गई, ठीक है। सो सबसे पहले 2022 में आते हैं और 2022 में अगर आप यहाँ पे देखो सो प्रॉफिट आफ्टर टैक्सेशन में यहाँ तक आपकी कहानी बिल्कुल ठीक थी, ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी बिल्कुल सही जा रहा था, लेकिन उसके बाद आपका जो मसला आया वो यहाँ पे आया। देखें डेफर्ड टैक्स लगाया गया आपका एक साल के अंदर 22.1, अगर आप यहाँ पे देखें तो नोट में ये चीज मेंशन भी है। सो डेफर्ड टैक्स के अंदर क्या हो रहा है कि आपके यहाँ पे टैक्सेशन ज्यादा होने की वजह से आप, आपके जो ओवरऑल अर्निंग्स है वो बड़ी तेजी से नीचे ग्रो, अ, गिर गई, ठीक है। सो यहाँ पे अगर आप डिटेल में देखना भी चाहो तो ये डेफर्ड टैक्स की जो लाइबिलिटीज हैं वो यहाँ पे अप्लाई करके उन्होंने दिखाई भी हुई हैं। ये सारी डिटेल आप खुद से भी पढ़ सकते हो, लेकिन दिखाने का मकसद सिंपल ये है कि आपकी एक टैक्स की, अ, जो है वो टैक्स की एप्लीकेशन बहुत ज्यादा होगी जिसकी बेस के ऊपर आपकी अर्निंग्स शार्पली गिर गई, ठीक है। अच्छा, अब यही चीज जो है अब हम 2023 में चलते हैं। 2023 में क्या हुआ कि अगर आप यहाँ पे देखें ऑपरेटिंग प्रॉफिट आपका जबरदस्त ग्रो कर रहा है और एकदम से जो आपका नेट प्रॉफिट इंक्रीज किया वो यही हुआ कि जो आपने लास्ट टाइम जो आपने टैक्सेशन थी जो आपकी अप्लाई हुई थी वो इस दफा इतनी ज्यादा उस तरीके से अप्लाई नहीं हुई और आपकी ओवरऑल ऑपरेटिंग प्रॉफिट जबरदस्त ग्रो कर रहे थे जिसकी वजह से आपकी अर्निंग्स बहुत शार्पली इंक्रीज की, ठीक है। सो ये चीज आपने ज़हन में रखना है, ठीक है। This is how you should realise कि आपके ओवरऑल आपको कंपनी को किस तरीके से देख सकते हैं और आपकी अर्निंग्स ग्रो कर गई, ठीक है। अच्छा, चूंकि अब आप ये समझ रहे हो कि यार ये तो बड़ा मुश्किल काम है कि ओवरऑल जो है ये सारी कंपनीज को कैसे दिखे, तो मैंने क्या किया है कि अपने एंड पे इसकी एक एक्सेल फाइल को कंपाइल किया और ओवरऑल आप लोगों को मैं दिखाता हूं कि कितने मजेदार किस्म के आपके रिजल्ट्स नजर आ सकते हैं। So let's move to this file और इसमें अगेन, uh, मैंने दो काम किए हैं, एक ऑपरेटिंग प्रॉफिट का, uh, quarterly एनालिसिस भी किया है और मैंने बेसिकली ईयरली भी किया है। जैसे quarterly का मतलब है कि अगर पिछले क्वार्टर से ज्यादा थोड़ा सा आपका बहुत शार्प इंक्रीज नजर आ रहा है तो वो आपके यहाँ पे मुझे शो करेगा, ठीक है। और उसमें दो मैंने फिल्टर्स लगाए हैं। एक फिल्टर मैंने ये लगाया कि कम से कम आपका ऑपरेटिंग प्रॉफिट जो है, जो पिछला आप पूरा जो स्टेटमेंट देख रहे हो उससे 20% इंक्रीज होना चाहिए, ठीक है। तो खुद सोच के देखें कि पहले ही हम चाह रहे हैं कि एक कंपनी का प्रॉफिट ज्यादा इंक्रीज हो और उसके बाद भी उसके एक ऐसी टेक्निक आए जो कि अभी आप लोगों ने देखी है कि कोई ऐसी चीज आ जाए जिसकी वजह से ऑपरेटिंग प्रॉफिट या नेट जो आपका नेट, जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है वो बहुत तेजी से ग्रो कर जाए, ठीक है। तो उसमें आपने पायनियर सीमेंट की देखे कि आपका टैक्स बहुत ज्यादा इंक्रीज हुआ था। अच्छा, अब यहाँ पे देखो मैंने अपने एंड पे जब भी ये इंक्रीज होगा तो मैं, मेरे पास ये हाईलाइट होके आ जाएगा। जैसे कि let's suppose मैं यहाँ पे पायनियर सीमेंट को ही देखता हूँ और मैं एक साल वाला देखता हूँ, और यहाँ पे अगर आप आओ तो this is June 2023, दिसंबर 2023 का आपको लेटेस्ट नजर आ रहा है। uh, इसके बाद मैंने वैसे इसको कंपाइल नहीं किया था, मेरे पास काफ़ी अरसे का पड़ा हुआ था। तो अगर यहाँ पे पायनियर सीमेंट को अगर आप आ, आके देखो, सो ये देखें, सो पायनियर सीमेंट यहाँ पे जो आपके पास 4.43 आ रहा है जून 2023 में, ये वो वाला टाइम था जब पहली दफा आपकी अर्निंग्स बहुत तेजी से ग्रो की, ठीक है ना। तो अगर ये quarterly भी अगर अगले क्वार्टर में ज्यादा इंक्रीज करती तो वहां पे मुझे नजर आता। तो अगर जून 2023 में अगर आप यहाँ पे आएंगे और यहाँ पे मैं आपको ये दिखाता हूँ, so let's see Pioneer Cement, और इसको हम कंपेयर करते हैं हमारी stock market के साथ। तो अगर यहाँ पे सेम परसेंटेज देखें आप, और यहाँ पे हम इसको एक साल पीछे लेके चलें, सो यहाँ पे हम क्या करते हैं, थोड़ा सा यहाँ पे देखें जून 2023 यहाँ से आपका तकरीबन ये राइज होना शुरू हुआ और उसके बाद स्टॉक की आप परफॉर्मेंस देख सकते हो, ठीक है ना। सो ये जून के पीरियड के बाद this has sharply gone up, और कहाँ पे स्टॉक ने तकरीबन market ने 90% परफॉर्म किया, कहाँ पायनियर सीमेंट ने 123%, और इसके बाद इसने डिविडेंड्स भी दिए। तो अगेन ये सारी चीजें मैं क्या कर रहा हूँ, इसको अपने एंड पे यहाँ पे मेंशन कर रहा हूँ, ठीक है। अच्छा, अब रिसेंटली एक और भी एग्जांपल के तौर पे देख लेते हैं। Let me go back to our methodology, और इसमें मैंने लेटेस्ट एक जे डी डब्ल्यू एस यानी कि जावेदान जो हमारा जावेदान कह रहे हो जो आपका शुगर मिल है, uh, उसको मैंने यहाँ पे चेक किया था। तो यहाँ पे अगर आप देखो तो लेटेस्ट नंबर जो है ये बहुत इंक्रीज कर रहा है, 86% ये तकरीबन ईयरली बेस पे कर रहा है। और अगर इसको मैं quarterly बेस पे आऊं तो ये this, this is a 181% increase. So ये एक बहुत शार्प इंक्रीज नजर आया। ये सितंबर 2023 से थोड़ा सा ज्यादा मुझे इंक्रीज नजर आ रहा है, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा देखते हैं कि कहानी क्या बनी थी। और मैंने यहाँ पे जे डी डब्ल्यू एस की वेब खोली भी हुई है एनुअल रिपोर्ट। यहाँ पे अगर आप आओ तो ये this is एक साल पहले, और यहाँ पे देखें आप अर्निंग्स तो डिक्रीज कर रही हैं, तो ये एक साल पहले इंक्रीज कर रही थी, लेकिन जो उसके बाद एक क्वार्टर आया वहां पे अगर आप आओ तो ये देखें एक शार्प इंक्रीज नजर आया सिर्फ क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे 7.6 से उठ के स्टॉक की जो अर्निंग्स है वो 86.40 इंक्रीज कर गई। मेरे एंड पे मेरा जो एल्गोरिदम है वो मुझे बता रहा है कि इस कंपनी के अंदर एक शार्प जंप आया। तो ये शार्प जंप देखो अगर कहां से आया, यहां से आया। अदर इनकम में देखें कितना शार्प इंक्रीज यहां पे नजर आ रहा है। तो इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर क्या समझ रहा होता है कि ओवरऑल अर्निंग्स इतनी ग्रो हो सकती है, हो सकता है ये चीज वो ऐड करते हो, लेकिन कभी कभार मिस भी हो जाती है। तो जब मिस होती है तो स्टॉक बहुत तेजी से परफॉर्म करता है। तो यहाँ पे अगर आप 20 में देख, आके देखें सो लेट्स लुक एट ट्वेंटी और यहाँ पे जो अर्निंग्स है, ये देखें other income this is mainly includes fair value gain at the point of harvest for agriculture produce of this much amount and markup on delayed payment from CPA CPPA G ठीक है? अब देखें मार्कअप जो आपको आ रहा है, जो कि आपकी डिलेड पेमेंट थी, उसके ऊपर ठीक ठाक इन्होंने पैसा चार्ज कर लिया और इनके पास पैसा आ गया। अब ये सीपीपीए जी क्या है, ये पॉलिसी क्या है, इसमें गहराई में जाने की जरूरत है? नहीं जरूरत है। अब आपको मैं स्टॉक की परफॉर्मेंस दिखाता हूँ। यहाँ पे देखें, लेट्स मूव टू और डब्ल्यू एस, ठीक है। सो यहाँ पे जावेदान, सॉरी जे डी डब्ल्यू जावेदान बोली जा रहा हूँ। So this is J D W S, और अगर आप इसको यहाँ पे आके देखो तो ये स्टॉक की ये देखें परफॉर्मेंस देखें, ठीक है, यहाँ पे, ठीक है, 2024 जब से आपका नया क्वार्टर आया, कहाँ पे stock market तकरीबन 24% परफॉर्म किया है, उसी पीरियड के दरमियान जेडीडब्ल्यूएस ने तकरीबन 42% परफॉर्म किया। अच्छा, अब यहाँ पे मैं थोड़ा सा और भी हम एग्जांपल्स देखते हैं। आज मैं आप लोगों को काफी ठीक ठाक एग्जांपल्स दिखाता हूँ। आप एनुअल रिपोर्ट्स में नहीं जाएंगे, आप सिर्फ नंबर्स को देखेंगे। नंबर्स की बेस पे आप देखो कैसे मजेदार आपको स्टॉक्स मिलेंगे। सो, सबसे पहले तो आप एक चीज को यहाँ पे देखेंगे, ओवरऑल जो यहाँ पे मेरे पास ये शीट में नजर आ रहा है, तो इसमें यू कैन सी कि मेजरली हमारे पास बहुत ज़्यादा कंपनीज फार्मा की आई हैं जो कि quarterly बेस पे है। मैंने एक काम ऐसे ये भी किया है कि यहाँ पे एक पेज भी बना दिया है। सो यहाँ पे हम क्या करते हैं, इसको ऐसे करते हैं ताकि हमारे लिए थोड़ा सा आसान हो जाए। डी दिसंबर 2023 और क्वार्टर के लिए मैंने इसको वन किया। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं कि ऑपरेटिंग प्रॉफिट को हम number filter wise greater than चलो ज़ीरो करके देखते हैं। और ज़ीरो करके अगर आप यहाँ पे देखो, एक आपके पास जहाँ पे एबट आ रहा है, एजीपी आ रहा है, यहाँ पे आप देख सकते हो। फिर आपके पास ग्लैक्सो देखें 1.36 आ रहा है। ये तीन से चार कंपनीज आप देख सकते हो, इवन हाईनून भी आ रहा है। तीन से चार कंपनीज सारी आपकी फार्मा से है। अब फार्मा में देखें, फार्मा में अगर आप न्यूज़ को फॉलो नहीं भी कर रहे और आपके पास कुछ नंबर्स बता रहे हैं कि इसके अंदर कुछ ना कुछ चेंजेस आई हैं, तो आप देख सकते हो कि हो सकता है कि पूरा फार्मा परफॉर्म कर रहा हो। तो ये तीनों चारों को हम थोड़ा सा यहाँ पे देखते हैं और देखें कितना मजेदार किस्म को आपको यहाँ पे ट्रेंड नजर आएगा। सो लेट्स सी एजीपी पहले, ठीक है, और एजीपी को हम परसेंटेज वाइज देखते हैं। सो ये देखें एजीपी ने आ, तकरीबन वैसे आगे पीछे भी मैं कर सकता हूँ, लेकिन अगेन मेरे ख्याल से ये लेटेस्ट दो हज़ार चौबीस में ही आया था। तो ये कहाँ पे चौबीस परसेंट market ने परफॉर्म किया और एजीपी ने फोर्टी परसेंट परफॉर्म किया, ठीक है। आ, अच्छा, इसी में हम क्या करते हैं कि और कंपनीज को भी ऐड करते हैं। एबट को देखते हैं। सो एबट ने मेरे ख्याल से आई थिंक कि नहीं इतना परफॉर्म किया था, लेकिन खैर आ, ये आ गया एबट।
पाकिस्तान कहाँ पे गया? सो ये एबिट आ गया, ये पाकिस्तान को देखते हैं, इसकी परसेंटेज देखी तो ये देखें बहुत आउटस्टैंडिंग परफॉर्म किया, ये तो 60% इसने परफॉर्म किया, market ने तकरीबन 24% परफॉर्म किया। सेम आपको वही टेक्निक के तहत पता लग रहा है। ग्लैक्सो को देख लें, ठीक है, तो ग्लैक्सो स्मिथ को आप देखोगे सेम परसेंटेज वाइज देखें तो यहाँ पे इसने तो बहुत आउटस्टैंडिंग परफॉर्म किया, तो तकरीबन 88% की इसकी परफॉर्मेंस है, ठीक है। अच्छा, अब यही चीज़ मैं ज़्यादातर quarterly बेस पे नहीं देख रहा होता, मैं ज़्यादातर एनुअल बेस पे देख रहा होता हूँ। सो हम क्या करते हैं कि इसको थोड़ा सा एनुअली भी देखते हैं और कुछ अगेन सारी एग्जांपल्स पे नहीं जाएंगे, कुछ एग्जांपल्स को हम देखेंगे। सो अगर यहाँ पे अब आप आओ और इसको हम करते ही हैं, इसको हम एनुअल बेस पे देखते हैं और यहाँ पे अगेन नंबर फिल्टर्स में आके इसको मैं ग्रेटर देन वन करता हूँ ताकि हमें थोड़ी सी ज़्यादा अच्छी कंपनीज मिले। सो यहाँ पे अगर आप देखो, लेट्स सी, देखें ये सी सैप आया ना आपके पास, क्रिसेंट स्टील, तो क्रिसेंट स्टील लेटेस्ट ईयर्स के अंदर आपके पास यहाँ पे मेंशन हो रहा है। ए सी पी एल को भी देख लेते हैं, आ, लेकिन मेरे ख्याल से ये पहले से हमारे पास आ रहा था। So let us check from A C A C P L, यहाँ पे थोड़ा सा हम इसको जाके देख लेते हैं, अगर लेटेस्ट ईयर जहाँ पे भी हमें ज़्यादा अच्छा रिजल्ट आया, जून 2023 से आ रहा है। सो I think कि शायद ये परफॉर्म किया है, शायद ये इतना ज़्यादा परफॉर्म नहीं किया, लेकिन खैर बाकी कंपनीज बहुत ज़बरदस्त परफॉर्म कर रही हैं। ए सी पी एल को देख लेते हैं, um, अगर एक साल की निस्बत थोड़ा सा देखें, हाँ एक साल में अच्छा खासा परफॉर्म किया है, ठीक है। पायनियर सीमेंट ने तो इससे ज़्यादा परफॉर्म किया है, लेकिन अगर देखें 65%, अगर इसके अंदर हम उसको रिसेंटली अगर आप डिविडेंड्स वगैरह भी डाल दें so it is beating the market. Pioneer cement हमारे इस इन्हीं सालों के अंदर आ रहा था, वो हमने पहले भी डिस्कस कर लिया। ओवरऑल पायनियर सीमेंट ने बहुत ज़बरदस्त परफॉर्म किया, तकरीबन 176%, बहुत आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस होती है। और कहाँ पे के एस ई हंड्रेड की 90% परफॉर्मेंस, ठीक है। अच्छा, और भी देखते हैं कंपनीज कौन कौन सी हमारे पास आ रही हैं, सो उसको भी थोड़ा सा मद्देनजर रखते हैं। I S L and I I N I L and I S L, इसको देखते हैं। पी एन एस सी को देखते हैं, पायनियर सीमेंट हमने देख लिया, बाकियों को भी आप देख सकते हो, आ, बल्कि काम करते हैं सारा कोई देख लेते हैं। So let's see P N S C, ठीक है, P N S E S C, इसको करें हम, अगर हम इसको देखें तो तकरीबन ये देखें कितना ज़बरदस्त परफॉर्म किया, ठीक है। फिर हम देखते हैं I N I L को, और इसने भी market को बीट किया, ठीक है। फिर हम देखते हैं I S L को, अभी रिसेंटली थोड़ा सा नीचे गया है, लेकिन उसमें उससे पहले देख लें एक 120% की परफॉर्मेंस है। बल्कि अगर आप रिसेंटली यहाँ से देखोगे, जो इसका रिजल्ट मेरे ख्याल से थोड़े अरसे बाद आना शुरू हुआ है, तो ये still, uh, still, uh, beating the market, मेरे ख्याल से शायद 1-2% से नहीं कर रहा, लेकिन ओवरऑल आप देख सकते हो कि कितनी, कितनी ज़बरदस्त आपके पास, uh, कंपनीज आ रही है। अच्छा, और कौन कौन सा देखते हैं? Uh, let's see S R V I, P P L आप लोग बड़ा मशहूर स्टॉक है तो आप खुद ही से भी देख सकते हो उसको। इवन ई पी क्यू एल को अगर आप देख सो या इन कंपनीज को आप देखो, पावर सेक्टर क्यों चूंकि डिविडेंड ज़्यादा देते हैं, अगर आप डिविडेंड उसको शामिल करोगे तो बहुत ज़बरदस्त आपके पास रिटर्न नजर आएंगे। नेटसोल को भी देख लेते हैं और एस आर वी आई को देखते हैं। सो नेटसोल को अगर हम देखें, नेटसोल वैसे हम चूंकि वैसे दिसंबर से देख रहे हैं, लेकिन इसका हो सकता है पीछे से कुछ परफॉर्मेंस ज़्यादा अच्छी आ रही हो। सो नेटसोल को देखें और लेटेस्ट ये इसमें देखते हैं ना, यहाँ पे ये देखें market को बीट कर रहा है। एक काम ये करते हैं ना, इसको पहले देखते हैं कि नेट सोल का ओवरऑल हमारे पास कब से आ रहा है। सो नेट सोल यहाँ पे अगर हम देखें, सो ये हमारे पास हाँ लेटेस्ट ही आ रहा है, देखा ना, ये लेटेस्ट आ रहा है, इससे पहले नहीं आया हमारे पास। जब भी, आ, जब भी आएगा तभी तब से हम देख सकते हैं। तो दिसंबर 2023 का मतलब है कि कुछ एक दो महीने के बाद आप देखोगे, तो जनवरी से अगर आप यहाँ पे देखें तो ये स्टॉक आपका शूट कर रहा है, ठीक है। 32% इसने परफॉर्म किया, market ने 22% परफॉर्म किया। तो अगेन इस स्टॉक पिक करना बहुत मुश्किल काम होता है, आ, जो कि आउट बीट कर दे market को। अच्छा, एस आर वी आई को देखते हैं। सो यहाँ पे अगर आप आते हैं सर्विस, सो ये काफ़ी ठीक ठाक market को बीट कर रहा है। और अगर ये पीछे सालों में देखें तो तकरीबन 200-300% परफॉर्म कर गया, which is phenomenal. बल्कि ये तो बहुत ज़बरदस्त परफॉर्म किया हुआ है। इसको देख लेते हैं कि ये कहाँ से इसका रिटर्न स्टार्ट हुआ हमारे पास। सो एस आर वी आई पे आएंगे। सो यहाँ पे ये हमारे पास मेजरली सितंबर से मैं समझूंगा, क्योंकि बाकी सारा हमारा थोड़ा सा नेगेटिव है, सो उसको हम नहीं कंसिडर करेंगे, लेकिन इसको हम सितंबर 2023 से कंसिडर करते हैं। तो यहाँ से अगर आप देखो तो इसका मतलब है अक्टूबर यहाँ से आप सर्च करोगे। सो यहाँ पे अगर आ भी जाओ तो this is again too much good, 200% की परफॉर्मेंस है। कहाँ पे stock market है तकरीबन उसी टाइम पीरियड के अंदर 60% की परफॉर्मेंस की, ठीक है। चले ये तो हो गया हमारे पास लेटेस्ट ईयर्स के, मैंने कुछ आपको दिखा दिया। अब एक काम करते हैं कि हम इसको पुराने सालों में जाते हैं, वहां पे भी जाके देखते हैं कि क्या हमारे पास बहुत ज़बरदस्त market की परफॉर्मेंस थी। तो मैं एक पीरियड आपको दिखाता हूँ। सो मार्च का हम देखते हैं, क्योंकि उस टाइम में market बहुत ज़बरदस्त परफॉर्म कर रही थी। तो क्या हमारा ये जो आप पढ़ रहे हो, जो अभी आप लोगों ने चीज़ें सीखी हैं, क्या ये सेम वहाँ पे भी वर्क कर रही थी? तो हम क्या करते हैं इसको, अच्छा सॉरी, यहाँ पे पहले इसको छोटा कर लें, फिर इसके बाद हम आते हैं मार्च 2016 टू, और यहाँ पे अब जाके हम इसको थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं। सो नंबर फिल्टर्स अप्लाई करते हैं ग्रेटर देन वन, और यहाँ पे जितनी भी कंपनीज हमारे पास आ रही हैं इनको चेक कर लेते हैं वन बाय वन। अच्छा, इसमें सी सैप अगेन हमारे पास आ रहा है, क्रिसेंट स्टील उस टाइम पे भी बहुत ज़बरदस्त परफॉर्म किया था, गरीबवाल सीमेंट आ रहा है हमारे पास, और आई बी एफ एल आ रहा है, इसको भी देख लेते हैं। और काफ़ी ज़्यादा कंपनीज आ रही हैं उस टाइम पे। टी एस एम एल भी आ रहा है, इसको भी हम देख सकते हैं वैसे, आ, लेकिन खैर अभी सबसे पहले हम देखते हैं सी ई पी बी भी आ रहा है वैसे, इसको देख लेते हैं, इन सबको देखते हैं वैसे। सी ई पी बी जाते हैं। अच्छा, इसको थोड़ा सा हम क्या करते हैं कि जूम आउट करके हम थोड़ा पुराने पीरियड पे चलते हैं, ठीक है, और ताकि हमारे पास टू थाउजेंड सिक्सटीन का डाटा देख रहे हैं तो वहाँ से हम देखना शुरू करें। सो अगर हम यहाँ पे आते हैं और सी ई पी बी को यूज़ करते हैं, सो सेंचुरी पेपर नाम है इसका कंपनी का, और अगर हम इसको सेम परसेंटेज स्केल पे ले आते हैं और यहाँ पे हम क्या करते हैं, 2014 का पीरियड है ना, सो 2016 का, सॉरी, सो 2016 के पीरियड के अंदर आपका यहाँ पे हम थोड़ा इसको इंक्रीज भी कर देते हैं ताकि ये वाला पीरियड हम बड़े अच्छे तरीके से कवर कर लें। ठीक हो गया, ये आ गया आपका स्टॉक, ठीक है। सो अगर आप यहाँ पे देखें मार्च 2016, आई थिंक मार्च 2016 से एक दो महीने बाद आएगा ना आपका रिजल्ट, तो आप तकरीबन यहाँ से तकरीबन स्टार्ट करें। उसके बाद अगर आप देखो तीन महीने को देखेंगे तब भी 20% उसने परफॉर्म किया, market ने तकरीबन 4% परफॉर्म किया। एक साल के बाद तकरीबन उसने market इसने 50% परफॉर्म किया और market ने तकरीबन 22% किया, और आपका जो ओवरऑल ये ऊपर गया 130% परफॉर्म किया इसने, और market ने उस एक साल में thirty three thirty three percent perform किया। अच्छा, इसको अगेन वहाँ पे हम ये भी काम कर सकते हैं, इसको थोड़ा सा हम बैक एंड पे जाके भी देख सकते हैं कब से हमारे पास आना शुरू हुआ था। सो सी एस ए पी यहाँ पे हम वापस आते हैं, C E P B, sorry C E P B, और यहाँ पे हम, यहाँ पे आप देखो, सो ये मार्च 2016, चलें मार्च 2016 यहीं से आ रहा है। अच्छा, सी सैप को भी देख लेते हैं, ये हमारे पास भी तकरीबन उसी टाइम पीरियड से आ रहा है। सो इसको हम चेक करते हैं कि क्या इसने भी उसी टाइम पे वही परफॉर्मेंस दी थी। सो यहाँ पे सी सैप को देखते हैं, परसेंटेज स्केल देखें, ये देखें उसी टाइम पीरियड के अंदर कितनी आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस उसने दिखाई है, ठीक है। अच्छा, अब गरीबवाल सीमेंट को देखते हैं, जी डब्ल्यू एल सी, इसको भी खोल कर देख लेते हैं। <clears throat> सो यहाँ पे गरीबवाल सीमेंट आ गया, इसको परसेंटेज वाइज खोलते हैं। अच्छा, अब यहाँ पे इसको यहाँ से देखते हैं कि इसने परफॉर्मेंस कहाँ से दिखाई। सो जी डब्ल्यू एल सी यहाँ पे अगर हम आए, सो ये हमारे पास आ रहा है जून 2015 से, ठीक है, उससे पहले नहीं है। तो हमें आइडली क्या करना चाहिए, इसको थोड़ा पीछे से देखना चाहिए। तो जून 2015 का पीरियड को अगर आप देखें तो ये हमारा 2016 आ रहा है। सो ये हमारा 2015 है। उफ, क्या परफॉर्मेंस है, देख रहे हैं आप, तीन महीने के बाद तकरीबन फिफ्टी, फिफ्टी परसेंट परफॉर्म किया, market ने परफॉर्म नहीं किया था उस टाइम पे, और फिर एक डेढ़ साल तक तकरीबन ये बहुत आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस इसकी थी। तो कितनी ज़बरदस्त एक्सप्लोसिव आपको स्टॉक्स मिल रहे हैं तीन महीनों के हिसाब से भी, और सिक्स मंथ्स को अगर आप होल्ड करना चाहो उस, उसमें भी आपको मिल सकते हैं। अच्छा, एक, एक कंपनी को और देखते हैं, फिर इसके अलावा भी मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि कितने ज़बरदस्त आपके रिटर्न्स आ सकते हैं। um, के ई एल को अगर आप देखना चाहो, I think कि मैं इसको इतना ज़्यादा नहीं देखता। Let's see P S E L, क्योंकि के E L Karachi electric overall वैसे फंडामेंटली बहुत पुअर पुअर परफॉर्मेंस है इसकी। अच्छा, पी एस ई एल को हम देखते हैं, Pakistan service equities limited, service है समथिंग है, ठीक है। सेम पीरियड देखें अगर आप, तो मेरे ख्याल से इसको कहाँ से देखना चाहिए, पी एस ई एल को हम यहाँ से पी एस ई एल, सो अगर यहाँ पे अगर आप देखो, सो ये हमारे पास मार्च 2016 में भी आ रहा है, सितंबर 2015 में भी आ रहा है। सो सितंबर 2015 से हमें थोड़ा सा देखना चाहिए, I think कि यहाँ से स्टार्ट होता है, ठीक है। सो अगर आप यहाँ पे देखो तो ये तकरीबन सिक्स मंथ्स बहुत ज़बरदस्त परफॉर्म किया है, और उससे एक आध साल बाद तक भी ये परफॉर्म करता रहा है, क्योंकि और क्या हो रहा है कि हर महीने के हिसाब से हमारे पास ये अपने हमारे एल्गोरिदम में आ रहा है, ठीक है। तो अगेन देख सकते हो कि कितना ज़बरदस्त इसकी परफॉर्मेंस है। अच्छा, इसके बाद भी हम और भी कंपनीज को देखते हैं। I think G H N I मेरे पास आया था, सो उसको अगर हम देखें तो कितनी ज़बरदस्त इसकी परफॉर्मेंस थी। So let's check G H N I. हाँ, यहाँ पे अगर आप देखो तो जी एच एन आई हमारे पास सितंबर 2014 से बहुत एक शार्प जंप नजर आ रहा है। So let us just check this. यहाँ पे क्या करते हैं, जी एच एन आई पे आते हैं, ठीक है, और यहाँ पे अगर हम परसेंटेज वाइज देखते हैं सितंबर 2014 से, उफ क्या परफॉर्मेंस है। तो थोड़ा मैं और छोटा करता हूँ और देखते हैं। अच्छा, यहाँ पे देखें, ये सितंबर 2014 से लेके ये 34 टाइम्स परफॉर्म कर गया और market तकरीबन 150 पे, तकरीबन डेढ़ परसेंट। तो यहाँ पे अगेन वही चीज़ आप लोगों को क्या नजर आ रही है कि अर्निंग्स बहुत शार्पली ग्रो की है, बल्कि ये मेरे पास जिस टाइम पे आया वो इतनी तेजी से ग्रो किया उसके बाद कि अब आप देख सकते हो कि कितना मज़ेदार ट्रेंड नजर आ रहा है। और ये दुनिया के किसी स्टॉक्स पे भी लगा सकते हैं। अच्छा, हम एक काम ये भी करते हैं कि 2014 का पीरियड भी देख लेते हैं। सो इसमें एक मैं स्टॉक में देख रहा था, हीनो पाक बहुत ज़्यादा मशहूर होता था उस टाइम पे, आ, मशहूर तो नहीं था खैर, लेकिन बहुत ज़्यादा लोग मिस करते थे। मैंने उस टाइम पे 2014 की बात कर रहा हूँ, मैंने इसमें इन्वेस्टमेंट की थी। तो यहाँ पे अगर आप देखो 4.5 आ रहा है हीनो मार्च 2014 में। So what we can do is कि यहाँ पे एक काम करें, यहाँ पे भी चेक करते हैं हीनो को, और यहाँ पे हम क्या करते हैं, हीनो पाक पे आए, और ये आप सेम परसेंटेज स्केल करेंगे और तकरीबन मेरे ख्याल से अगेन उसी टाइम पीरियड को अगर आप देखो तो ये मार्च थोड़ा सा पीछे करते हैं। सो यहाँ पे अगर आप देखो, यहाँ से लेके ये स्टॉक तकरीबन twenty times two times perform किया है, ठीक है, और आपकी stock market उसी टाइम में तकरीबन ट्वेंटी टू परसेंट परफॉर्म किया है। तो कितने मजेदार किस्म के आपको नजर आ रहे हैं EXPLOSIVE STOCKS, ठीक है। अच्छा, मैंने आप लोगों को ये तो दिखा दिया कि market इस टाइम परफॉर्म कर रही थी। एक काम ये करते हैं कि हम एक ऐसा पीरियड देखते हैं जहां पे market नहीं परफॉर्म कर रही थी। तो 2018 का पीरियड था जहां पे market wasn't performing. तो हम क्या करते हैं कि इसको थोड़ा सा इस तरह से देख लेते हैं कि 2018 का भी हमें नजर आ जाए। So let's move on to March 2018 और इस पीरियड को देख लेते हैं। सो अगर इसमें भी हम अगेन फिल्टर लगाते हैं ग्रेटर देन वन, तो हमारे पास कौन कौन से स्टॉक्स आ रहे हैं। एक आ रहा है हमारे पास एजीपी, ठीक है, सी सिनर्जी आ रहा है, और फिर हमारे पास एनसीएल आ रहा है, आ, और कौन कौन से हैं, एजीपी को देख लेते हैं, ठीक है, और एक काम ये करते हैं कि ईपीसीएल को भी देखते हैं और एनसीएल को भी देखते हैं, तीन तीन को देख लेते हैं, ठीक है। ये काफ़ी ज़बरदस्त आ रहे हैं। सी सिनर्जी को भी आप देख सकते हो, वैसे it was performing I think as well, तो खैर इसको भी आप देख सकते हो, लेकिन इसको मैं बाकियों को आपको दिखाता हूँ। सो हम थोड़ा सा आगे चलते हैं और यहाँ पे हीनो को हटा देते हैं और यहाँ पे हम क्या करते हैं, um, एजीपी देखना था, सो एजीपी को देखते हैं। सो एजीपी के अंदर हम आए और ये परसेंटेज वाइज हमने यहाँ पे एंटर किया और यहाँ पे अगेन 2018 का पीरियड, कहीं से वैसे हमारा I think कि इसका आईपीओ भी शायद हुआ था। सो खैर इसको फिर हमें नहीं देखना चाहिए, कोई और देख लेते हैं। um, हाँ, इसको रहने देते हैं क्योंकि ये नया स्टॉक था। सो आईपीओ का अपना भी एक चल रहा होता है। सो एनसीएल देखते हैं, और Nishat Chunian same percentage scale किया हमने, और ये देखें 2018 में था I think मार्च में। So this is April March 2018। हाँ, यहाँ पे देखो आप, यहाँ से देखें एक दो महीने बाद ही स्टार्ट होता है, मार्च ही है वैसे, लेकिन यहाँ से अगर आप स्टार्ट करेंगे तो देखें कितना ज़बरदस्त परफॉर्म किया है निशात चूनिया ने। थर्टी परसेंट वो परफॉर्म कर रहा है, बल्कि इवन अगर छः महीने के बाद देखा जाए तो तकरीबन फोर्टीन परसेंट इसने परफॉर्म किया। Market was actually negative, ठीक है, थोड़ा सा मतलब स्टेबल टाइप ही थी, लेकिन इसने बहुत ज़बरदस्त परफॉर्म किया। और अगेन जो एक साल के बाद देखें बहुत ही ज़बरदस्त इसकी परफॉर्मेंस है। अच्छा, ईपीसीएल को देख लेते हैं। सो ईपीसीएल भी अगर आप यहाँ पे देखो, सो I think कि EPCL was also performing, और ये देखें कितना ज़बरदस्त परफॉर्म किया इसने, 34% तकरीबन 53, 54%, कितना ज़बरदस्त आपके पास रिटर्न आ रहा है। तो सिंपल क्या है, देखें बात समझने की ये है कि overall you need to understand कि आपने एक कंपनी को कि उसकी अच्छे फैक्टर्स हैं वो किस तरीके से देखने हैं, कि कितना बेहतर परफॉर्म कर रही है, अर्निंग्स ग्रो कर रही है, वेल एंड गुड, ठीक है, लेकिन कोई ऐसा एलिमेंट आ जाए, कोई ऐसी चीज आ जाए, या अदर इनकम से पैसा आ जाए, या टैक्स में छूट हो जाए, या कोई ऐसी चीज आ जाए जिसकी बेस के ऊपर उसकी अर्निंग शूट कर जाए, तो मेरे पास वो जैसे मैंने आपको दिखाया तो आप भी अपने एंड पे इसको इसकी वर्किंग कर सकते हैं। तो अगेन ये देखें, हम स्टूडेंट्स को ये इस तरह की चीज़ें प्रोवाइड करते हैं, इस तरह के टूल्स प्रोवाइड करते हैं, ये शीट भी अवेलेबल होगी उनके पास, तो आ, वो भी आराम से इसको एनालिसिस कर सकते हैं। डाउन द लाइन जब हम Sarmaaya के ऊपर और भी टूल्स लेके आएंगे तो हम इस तरह की चीज़ें भी आप लोगों के लिए लेके आएंगे। एक्सप्लोसिव गेन्स की तरह आप लोगों को रेशियोज नजर आया करेंगी, ठीक है। तो ये है वर्किंग सारी। अब अगर if you want to register for our course, इसके अलावा भी हम और एल्गोरिदम्स यूज करते हैं। बाय द वे हमारे स्टूडेंट जो है वो पिछले आ, एक डेढ़ साल से, दो तीन सालों से जब भी जैसे market परफॉर्म कर रही है, हमारे स्टूडेंट्स market को बीट कर रहे हैं। क्यों बीट कर रहे हैं? सिंपल लॉजिक है यार, हम पीछे बैकग्राउंड से हम इतना डिटेल में जा ही नहीं रहे होते कि कंपनी बैकग्राउंड पे क्या कर रही है। ये रेशियोज देखिए आपने, 500 कंपनीज कौन पढ़े यार बैठ के, बिजनेस एनालिसिस कौन करे, ठीक है। करना है आपके वेल एंड गुड, अच्छी बात है, फाइनेंस वाले करना चाहते हैं। हम ऑल्दो मैं फाइनेंस बैकग्राउंड से हूँ, लेकिन मैं इतना खुद गहराई में नहीं जा रहा होता कंपनी के एनालिसिस में कि मैं इन चीज़ों को मद्देनजर रखता हूँ। ओवरऑल बिजनेस सही जा रहा है, कंपनी सही परफॉर्म करेगी, इन्वायरमेंट ठीक है उसके लिए सही परफॉर्म करेगी, कोई इतना इशू नहीं है, ठीक है। चलिए जी, thank you so much and I will see you in another video.